एसे तो मैं खुद वीडियो बनाता हूं लेकिन पिछले बार मैंने एक रामदे बाबा वेट गेंड वीडियो डाला था जिसमें की लाखो तीन लाख के उपर व्यू आगे थे और उसमें जो कॉमेंट सेक्षिन में आप जाके देख सकते हैं वहाँ पर रेजल भी मिल रहे है लोग बता रहे हैं कि दूसरे कोई टीप्स है तो हमें बताएं तो मैंने आज एक ढूंड कर लाया हूं रामदे बाबा का वेट गेंड वेडियो चलिए देखते हैं दूसरी बात अंडर वेट तो अंडर वेट क्या करें और वेट के लिए तो हम बहुत बताते रहते हैं आश्रोगंदा के पत्ते खाओ गोमत्र पीओ मेदो हर लो यह अपुष्टा हर दलिया लो कपाल भाती करो गरम पाने पीओ बहुत उपाय बताते रहते हैं यह अंडर वेट बड़े परिशान रहते हैं बहुत बावाजी हमारा भी कभी नंबर ले लिया करो तो जो अंडर वेट हैं उन्हों को भी कमजोरी लगती है तो अंडर वेट क्या करें अंडर वेट के लिए सबसे अच्छा है डेट खाओ वेट बढ़ाओ डेट्स डेट्स कितनी सस्ती हो कितनी महेंगी हो समान रुप से लाब करती है कोई महेंगी सस्ती तो उपलफधता के आधार पर है लाब के आधार पर सभी तरह की खजूर वजन बढ़ाती है लेकिन खजूर बावजार से लेके जो आते हो ना सस्ते वाली उसको दो लिया कर करें इसको विटामिन निखल जाएंगे खजूर भी धोके नहीं खाते खजूर धोके खाया करो अंजीर मुनक कादी धोके खाया करो और यह जो किसमिस है न इसको भी गंधक से सलफर से प्रोसेस करते हैं तो भी इसका ही कलारादी मेंटेन होता इसको भी धोके खाया करो हर चीज़ को धोके खाना चाहिए डेट खाओ केला खाओ चार केले इस सुबह दूद के साथ खाओ और दूद में घोट के पी जाओ क्या बोलते हैं बनाना शेक बनाना सेक पी जाओ फिर शाम को दूद के साथ पी जाओ दो पहर को केला धही के साथ खाओ चार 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 बारा एक दरजन केला रोज खाओ और दो तिन मेहने में तो अकदाम पूरा वजन बढ़ जाएगा आजकर वजन बढ़ने के चकर में लोग क्या-क्या जहर खा रहे हैं बावड़े हो रखें और पता नहीं कौन कौन सी क्या क्या डाइट खाते हैं केला और आम सबसे ज़्यादा वजन बढ़ाते हैं तो आम को भी दूद में मिल्क शेक बना की पियो केला का मिल्क शेक आम का मिल्क शेक नहीं तो आम खाओ उपसे छंडा दूद पीलो आम गरमी भी नहीं करेगा और वजद बढ़ जाएगा वैसे तो सब को बताया जो आम वाले इलाके के लोग है जो आम खाते है ना उनका आम के सीजन में तीन से पांच किलो वजद बढ़ जाता है फिर घटाना पड़ता है बादमे तो ये आम से वजन बढ़ता है केला से वजन बढ़ता है डेट से वजन बढ़ता है अब वजन बढ़ाने के लिए माताओं के लिए special उपाए और माताओं की कमजूरी के लिए भी शतावर शतावर चुर्ण खाने से एक तो जिन माताओं बेहनों के ब्रेस्ट पूरी नहीं होती है, तो उनके स्थन उभर जाते हैं, पूरे आ जाते हैं, नहीं तो किसी किसी को बहुत शर्मिंदगी महसूस होती है, ब्रेस्ट पूरी विकिसित नहीं होने से, ब्रेस्ट में किसासत माताओं के स्थनों में दूद भी पूरा उतर आता है, और ज पुष्टिक आहार भी ना मिले ना माने दाल रोटी सब्दी भी मिले तो आप शतावर का एक चमच एक चमच और इसमें भी तो पीला शतावर होता है ना पीला शतावर पीला शतावर विशेश लाब करता है